डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सब पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 16 अगस्त से 22 अगस्त 2021 के saptahik rashifal के बारे में। यह राशिफल लग्न पर आधारित होगा, लेकिन क्योंकि यह राशिफल चंद्रमा के और बाकी ग्रहों के साथ परस्पर गोचर पर आधारित होता है, तो आप अपनी जन्म राशि से भी इसके फलों को महसूस कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं मेष यानी कि एरीज के साथ। 16 तारीख से 17 तारीख की शाम तक चंद्रमा आपके अष्टम भाव में रहेंगे, वृश्चिक राशि में। अष्टम भाव में चंद्रमा बहुत अच्छे नहीं माने जाते। यहाँ पे केतु के साथ हैं, राहु केतु एक्सेस में हैं, तो हफ्ते की शुरुआत थोड़ी अनिश्चितता से भरी रहेगी, लेकिन लग्न के स्वामी की दृष्टि पड़ रही है तो यह एक अच्छी बात है। थोड़ा साहस दिखाएंगे तो अनिश्चितता भरी कोई भी सिचुएशन होगी उसमें से आप बहुत आराम से निकल जाएंगे। अपने बच्चों के साथ या भाई बहन के साथ थोड़ा वाद विवाद हो सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से धन स्थान और कार्य स्थान दोनों ही बहुत स्ट्रांग दिख रहे हैं, तो कार्य से संबंधित धन लाभ की पूरी संभावनाएं हैं। 17 तारीख की शाम से 20 तारीख की सुबह तक चंद्रमा आपके नवे स्थान में रहेंगे, भाग्य स्थान में। लग्न के स्वामी से पांचवें स्थान पे हैं, लग्न से नवे स्थान पे हैं, दोनों ही बहुत अच्छी प्लेसमेंट है। साफ दिखा रहा है कि भाग्य का आपको साथ मिलेगा। घर में कोई धार्मिक कार्य भी हो सकता है, किसी मंदिर या तीर्थ स्थल पर जाने के भी योग बन सकते हैं। आपके पिताजी की तबीयत थोड़ी खराब रह सकती है। आपके अपने बॉस के साथ भी थोड़ी बहस हो सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से कार्य स्थान बहुत स्ट्रांग है। इन दो दिनों में परिश्रम करेंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिल सकते हैं करियर से रिलेटेड। अपनी हॉबीज से भी कुछ आप पार्ट टाइम अर्निंग कर सकते हैं। 20 तारीख की सुबह से हफ्ते के अंत तक चंद्रमा मकर राशि में रहेंगे आपके 10वें स्थान में।
दसवें स्थान में यानी कि कार्य स्थान में, कार्य स्थान के ही स्वामी के साथ चंद्रमा बैठेंगे। यह एक राजयोग है क्योंकि चंद्रमा भी एक केंद्र के स्वामी हैं। जब दो केंद्र के स्वामी मिलते हैं केंद्र में ही तो एक राजयोग बनता है। करियर रिलेटेड बहुत अच्छा टाइम रहेगा। बहुत टाइम से कोई काम अटका हुआ है कार्य क्षेत्र में तो वह बन सकता है। उन्नति के योग हैं। शनिदेव जो लाभ स्थान के भी स्वामी हैं उनके साथ चंद्रमा बैठे हुए हैं तो लाभ के योग हैं, इच्छा पूर्ति के योग हैं, बहुत अच्छा धन योग भी है। तो हफ्ते के अंत का आपको फायदा उठाना है। सर्वाष्टक देखें तो तीसरा स्थान और कार्य स्थान दोनों ही स्ट्रांग है। कोई स्किल बेस्ड आपका काम है जहाँ पे आपकी स्किल्स की बहुत रिक्वायरमेंट होती है तो हफ्ते के अंत में बहुत अच्छी कोई न्यूज़ मिल सकती है। बहुत अच्छा रहने वाला है हफ्ते का अंत। रिलेशनशिप पे आते हैं, लव एंड रिलेशनशिप। कोई बहुत अच्छी न्यूज़ मिलते हुए दिख रही है मेरे को। शुक्र देवता की कृपा बनी रहेगी। काफ़ी रोमांटिक टाइम आप स्पेंड करेंगे अपने पार्टनर के साथ। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए भी बहुत अच्छा हफ्ता है। फिजिकल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। शादी के लिए अगर बहुत टाइम से बात अटक रही थी तो इस हफ्ते वो पॉजिटिव डायरेक्शन में जाती हुई दिखेगी। अगर रिलेशनशिप अभी अभी स्टार्ट हुआ है तो यह हफ्ता है कि आपको अडेप्ट करने का सिचुएशंस के साथ, क्योंकि रिलेशन जैसे जैसे आगे बढ़ता है तो चीज़ें चेंज होती हैं। अगर आप अडेप्टिव रहेंगे तो रिलेशनशिप अच्छा रहेगा। हेल्थ पे चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत में इन्फेक्शन, आंखों से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आपको तंग कर सकती है। हफ्ते के बीच में सर से संबंधित कोई प्रॉब्लम रह सकती है। हार्मोनल इश्यूज रह सकते हैं, स्पेशली लेडीज़ में। हफ्ते के अंत में लिवर संबंधित और कफ रोग आपको तंग कर सकते हैं। आपके लिए उपाय है सोमवार को कार्तिक जी को तीन दीप का दान कीजिए, यानी कि उनके सामने तीन दिए जलाइए और उनको जल अर्पण करिए, उनका जल से अभिषेक कीजिए। यही आपके लिए इस हफ्ते का उपाय है। इसको आपको सोमवार को करना है। अब चलते हैं वृषभ यानी कि टॉरस की तरफ। 16 तारीख की सुबह से 17 तारीख की शाम तक चंद्रमा सातवें घर में रहेंगे वृश्चिक राशि में। एक तो चंद्रमा यहाँ पे केतु के साथ है, राहु केतु एक्सिस में है, चंद्रमा नीच के भी हैं। तो एक चीज़ कहूँगा कि हफ्ते की शुरुआत में अगर बिजनेस करते हैं तो बहुत सतर्क रहिएगा। नई डील साइन तो आपको बिल्कुल नहीं करनी।
क्योंकि बारहवें घर के स्वामी मंगल दृष्टि डाल रहे हैं तो खर्चे थोड़े आपके बढ़ सकते हैं। घर में मरम्मत भी हो सकती है, उसको लेकर खर्चे हो सकते हैं। गाड़ी की रिपेयरिंग पे कुछ खर्चा हो सकता है। वैसे गजकेसरी योग बन रहा है, लेकिन चंद्रमा की स्थिति अच्छी नहीं है, केतु के साथ बैठे हैं, तो जितने अच्छे फल मिल सकते थे इस गजकेसरी योग के उतने अच्छे नहीं मिलेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से लग्न बहुत स्ट्रांग है, तो बहुत अच्छी बात है। सेल्फ कॉन्फिडेंस आपका बहुत अच्छा रहेगा। सत्रह की शाम से बीस की सुबह तक चंद्रमा धनु राशि में रहेंगे, आपके अष्टम स्थान में रहेंगे। अष्टम स्थान में चंद्रमा बहुत कंफर्टेबल नहीं रहते। हाँ, आपकी माता जी की तबीयत बिगड़ सकती है, आपकी भी तबीयत थोड़ी खराब रह सकती है। साथ ही में चंद्रमा पाप कर्तरी योग में भी होंगे, तो हेल्थ का आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा। थोड़े एक्सीडेंट के भी योग हैं, तो संभल के रहिएगा। आपके भाई बहन की तबीयत भी बिगड़ सकती है। लेकिन एक अच्छी बात दिख रही है कि सर्वाष्टक में लग्न बहुत स्ट्रांग है, तो नेगेटिव रिजल्ट्स में काफ़ी कमी आते हुए दिख रही है। 20 तारीख की सुबह से हफ्ते के अंत तक चंद्रमा मकर राशि में रहेंगे, आपके नवे स्थान में। नवे स्थान में चंद्रमा का गोचर अच्छा माना जाता है, भाग्य स्थान है। यहाँ पे खुद भाग्येश यानी कि नवे स्थान के स्वामी शनिदेव बैठे हैं, तो और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। भाग्य आपका साथ देगा। शनिदेव कार्य भाव के भी स्वामी हैं, तो करियर से रिलेटेड भी कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। भाग्य आपका पूरा साथ देगा आपके कार्य क्षेत्र में। आपके अपने पिताजी से थोड़े वाद विवाद हो सकते हैं। फॉरेन ट्रिप पे जाने की प्लानिंग स्टार्ट कर सकते हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से धन भाव बहुत स्ट्रांग है, तो धन आगमन के पूरे योग बनेंगे। आ, कुछ सेविंग करी थी, कहीं पे इन्वेस्टमेंट किया था, तो उससे लाभ की उम्मीद है। रिलेशनशिप पे चलते हैं। रिलेशनशिप के हिसाब से थोड़ा मिला जुला समय रहने वाला है आपका। आ, एक समय तो रिलेशनशिप में बहुत अच्छा टाइम बीतेगा, काफ़ी खुशियाँ आएंगी, खुशियाँ भरा माहौल रहेगा, स्टेबिलिटी बैलेंस आता हुआ दिखेगा। लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा जब आप पास्ट में चले जाएंगे, पास्ट के बारे में सोच सोच के दुखी हो जाएंगे, कंपैरिजन्स स्टार्ट कर देंगे। हो सकता है आपका कोई पुराना रिलेशन हो, कोई पुराना पार्टनर हो, उसके बारे में आपको याद आ जाए, या अतीत में हुआ कुछ ऐसी चीज़ हो जो आप सोचने लग जाएंगे, जिससे आपके रिलेशनशिप पर बुरा असर पड़ सकता है। तो इन चीज़ों से थोड़ा बच के रहें।
हेल्थ के हिसाब से हफ्ते की शुरुआत में पुरुषों में प्रोस्टेट संबंधित और स्त्रियों में यूट्रस संबंधित प्रॉब्लम अगर ऑलरेडी है तो दिक्कत बढ़ेगी। मूत्र संबंधित रोग भी तंग कर सकते हैं। हफ्ते के बीच में इन्फेक्शन, आपको स्लीप डिसऑर्डर्स रह सकते हैं और पैरों से संबंधित रोग या पैरों में चोट भी लग सकती है। हफ्ते के अंत में पूरे शरीर में दर्द रहेगा, स्पेशली पैरों में, और डाइजेस्टिव प्रॉब्लम रह सकती है। उपाय है हफ्ते के पहले दिन काली चालीसा का पाठ करें या किसी भी काली माता के मंत्र का 108 बार जाप करना है सोमवार को। अब चलते हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन की तरफ। सोलह तारीख की सुबह से सत्रह तारीख की शाम तक चंद्रमा आपके छठे भाव में रहेंगे वृश्चिक राशि में। लग्न से छठे भाव में जाना बहुत अच्छा नहीं होता। चंद्रमा नीच के भी हैं यहाँ पे। व्यर्थ की चिंताएं आपको तंग कर सकती हैं, तबीयत थोड़ी बिगड़ सकती है। आपके शत्रु आपको तंग करने की कोशिश करेंगे, लेकिन लग्न के स्वामी से चौथे घर में है तो यहाँ से थोड़ी पॉजिटिविटी आती हुई दिख रही है। चंद्रमा आपके धन भाव के स्वामी हैं और उन पर लाभ स्थान के स्वामी मंगल की दृष्टि पड़ रही है, तो अच्छा है ये, धनागमन के चांसेस है। लेकिन क्योंकि यह चंद्रमा छठे स्थान पे बैठे हैं तो खर्चा भी साथ में बढ़ जाएगा। यह समझिए कि सौ रुपये आएंगे तो उसमें से साठ रुपये खर्च हो जाएंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से लाभ स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो भले ही चंद्रमा की ये स्थिति थोड़ी नेगेटिव है तो तब भी क्योंकि लाभ स्थान स्ट्रांग हो रहा है तो कुछ ना कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आपको मिल सकती है। सत्रह की शाम से बीस की सुबह तक चंद्रमा सातवें स्थान में रहेंगे धनु राशि पर। चंद्रमा पर किसी की दृष्टि नहीं है, ना ही कोई ग्रह साथ में बैठा है, तब भी ये चंद्रमा पाप कर्तरी योग में है, तो यह थोड़ा बुरा है। एक तरफ शनिदेव हैं, एक तरफ केतु हैं, दो पाप ग्रह एक दोनों साइड हैं। जो लोग बिजनेस करते हैं, ट्रेड करते हैं, फॉरेन में डील करते हैं, तो हफ्ते के बीच में थोड़ा संभल के रहिएगा। किसी लीगल प्रॉब्लम में पड़ सकते हैं, धोखाधड़ी भी हो सकती है आपके साथ। बिजनेस करते हैं स्पेशली तो हफ्ते के बीच में संभल के रहना है। सर्वाष्टक के हिसाब से लग्न काफ़ी स्ट्रांग है, तो बता रहा है कि अपनी सूझबूझ से, हिम्मत से किसी भी नेगेटिव सिचुएशन को बहुत आराम से हैंडल कर लेंगे। 20 की सुबह से हफ्ते के अंत तक चंद्रमा मकर राशि में रहेंगे आपके अष्टम स्थान में। अष्टम स्थान में चंद्रमा अनकंफर्टेबल रहते हैं, बहुत अच्छा स्थान नहीं है चंद्रमा का। यहाँ पर साथ में उनके शनिदेव भी होंगे, तो थोड़े निराश रह सकते हैं आप हफ्ते के एंड में, और थोड़ी अनिश्चितता भर सकती है लाइफ में। लेकिन एक चीज़ अच्छी हो रही है कि ये जो शनिदेव हैं यह विपरीत राजयोग बना रहे हैं। यह साफ बताता है कि कितनी भी अनिश्चितता हो, जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ेगा आप उन सिचुएशन से बहुत आराम से निकल सकते हैं।
सर्वाष्टक के हिसाब से लग्न बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग दिख रहा है, तो मुझे यह लग रहा है कि क्योंकि विपरीत राजयोग बन रहा था, मैंने अभी बताया, तो नेगेटिव सिचुएशंस को भी आप अपनी लाइफ की पॉजिटिव सिचुएशन में बदल लेंगे, ऐसे बहुत हाई चांसेस हैं। रिलेशनशिप पे चलते हैं। आ, सबसे पहले उनके लिए जो रिलेशनशिप में आना चाहते हैं, हफ्ता बता रहा है कि रिलेशनशिप में आने का प्रयास कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको साहस दिखाना पड़ेगा। कोई साहसी कदम उठाइए, कोई साहसी निर्णय लीजिए, तभी समर्थ होंगे नए रिलेशनशिप को स्टार्ट करने में। जो लोग ऑलरेडी मैरिड हैं, रिलेशनशिप में है लंबे टाइम से, उनके लिए बताऊंगा कि यह हफ्ता है शेयर करने का, अपने सुख दुख, अपनी खुशियां, अपने अचीवमेंट, अपने फेलियर्स, जो कुछ भी आपकी लाइफ में रिसेंटली चल रहा है उसको अपने पार्टनर के साथ शेयर कीजिए। हो सकता है कुछ टाइम से आपके पार्टनर को यह लग रहा हो कि आप अपनी लाइफ उनके साथ शेयर नहीं कर रहे, तो यह हफ्ता है अपनी लाइफ को उनके साथ शेयर कीजिए, उससे आपकी रिलेशनशिप के लिए अच्छा रहेगा, स्टेबिलिटी आएगी। हेल्थ के हिसाब से हफ्ते की शुरुआत में त्वचा संबंधित रोग और बाहर का खाना खाने के कारण इन्फेक्शन हो सकता है। हफ्ते के बीच में स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे, इन्फेक्शन का खतरा बना रहेगा, तो बाहर का खाना थोड़ा अवॉइड कीजिए। हफ्ते के अंत में आंखों से संबंधित रोग, हार्मोनल इश्यूज और ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम आपको तंग कर सकती है। उपाय है सोमवार को गायत्री मंत्र का 21 बार जाप करें ओम और ओम कृष्णाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। अब चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क की तरफ। 16 की सुबह से 17 की शाम तक चंद्रमा पांचवें स्थान में रहेंगे वृश्चिक राशि में। लग्न से पांचवें स्थान में जाना चंद्रमा के लिए अच्छा होता है। जितने पॉजिटिव रिजल्ट मिल सकते थे उनमें थोड़ी कमी आएगी क्योंकि यह चंद्रमा नीच के भी हैं और राहु केतु एक्सिस में है। फिर भी यह स्थिति पॉजिटिव ही रहेगी आ, क्योंकि लग्न के लिए जो योग कारक ग्रह हैं, आपके लग्न के लिए जो योग कारक ग्रह हैं मंगल, उनकी दृष्टि पड़ रही है, तो यह बहुत अच्छा है क्योंकि यह मंगल कार्य स्थान के स्वामी हैं, तो कार्य से रिलेटेड बहुत अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से लाभ स्थान स्ट्रांग है तो लाभ मिल सकता है, पूरी संभावनाएं हैं, इच्छा पूर्ति के भी योग बन रहे हैं। 17 की शाम से 20 की सुबह तक चंद्रमा धनु राशि में रहेंगे आपके छठे स्थान पर। छठे स्थान पर चंद्रमा का जाना बहुत अच्छा नहीं होता, व्यर्थ की चिंताओं में रहेंगे आप, क्योंकि चंद्रमा आपके लग्न के भी स्वामी हैं, तो ये स्थिति थोड़ी बहुत अच्छी नहीं दिख रही। पैसों को लेकर, किसी से कर्जा लिया है उसको लेकर, कोई लीगल प्रॉब्लम है उसको लेकर, कोर्ट कचहरी का कोई केस चल रहा है उसको लेकर थोड़े चिंतित रह सकते हैं। यह चंद्रमा पाप कर्तरी योग में भी है, यह भी थोड़ा नेगेटिव ही होता है।
तो हफ्ते के जो बीच का समय है थोड़ा चिंताजनक होगा। आपको कोशिश करना है कि ओवर थिंकिंग से अपने आप को दूर रखना है। सर्वाष्टक के हिसाब से लाभ स्थान स्ट्रांग है, तो यहाँ से थोड़ी पॉजिटिविटी आती हुई दिख रही है। हो सकता है अनएक्सपेक्टेड सोर्सेज से कुछ लाभ हो जाए। 20 की सुबह से हफ्ते के अंत तक चंद्रमा धनु राशि में रहेंगे। आपका सप्तम स्थान है वो। चंद्रमा का गोचर सप्तम स्थान में न्यूट्रल माना जाता है, पर यहाँ पे वह सातवें स्थान के स्वामी के साथ होंगे शनिदेव, तो यह एक अच्छी चीज़ है। बिजनेस करते हैं, ट्रेड करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना है कि कोई भी नई डील साइन करने से बचें, स्पेशली अगर उसमें पूरी क्लैरिटी नहीं हो, वो क्रिस्टल क्लियर जैसी डील आपके सामने क्लियर ना हो तो वो डील साइन ना करें। क्योंकि शनिदेव अष्टम स्थान के भी स्वामी हैं, तो जैसा मैंने बताया कि अगर पूरी क्लैरिटी नहीं है तो कोई नई डील आपको साइन नहीं करनी, कोई नई शुरुआत भी आपको नहीं करनी। सर्वाष्टक के हिसाब से 12वां स्थान काफ़ी स्ट्रांग है, तो थोड़े खर्चे बढ़ सकते हैं। रिलेशनशिप पे चलते हैं। जो लोग नए रिलेशनशिप में आना चाहते हैं उनको अपने थॉट्स में थोड़ी मैच्योरिटी लानी पड़ेगी। हो सकता है जिनको आप अपना पार्टनर बनाना चाहते हैं वह आपकी साइड से थोड़ी मैच्योरिटी एक्सपेक्ट कर रहे हो, तो उस पर थोड़ा ध्यान दीजिए। जो लोग नए रिलेशनशिप में आए हैं उनके लिए भी कहूँगा कि थोड़ी मैच्योरिटी लाएं अपने रिलेशनशिप में। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, मैरिड हैं, उनको इस हफ्ते कुछ टाइम ऐसा लग सकता है कि आपके पार्टनर आपकी लाइफ को बहुत कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। इस कारण आप थोड़े स्ट्रेस में भी रह सकते हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि आपकी फ्रीडम एकदम ख़त्म हो चुकी है और आपके पार्टनर आपको अपने इशारों पर नचा रहे हैं या नचाना चाह रहे हैं। इस कारण से आप थोड़े डिप्रेस रह सकते हैं, स्ट्रेस रह सकते हैं, जो आपके रिलेशनशिप पे भी नेगेटिव असर डाल सकता है। हेल्थ के हिसाब से हफ्ते की शुरुआत में सिर से संबंधित और ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम रह सकती है। हफ्ते के बीच में पेट से संबंधित घुटनों में दर्द रह सकता है, जॉइंट्स में भी प्रॉब्लम रह सकती है। हफ्ते के अंत में नसों से संबंधित कोई प्रॉब्लम रह सकती है। ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम तंग कर सकती है, स्पेशली अगर आपको लो बीपी है तो प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकती है। उपाय है, मेरे चैनल पे एक शिव अघोर मंत्र है, उसका 108 बार जाप कीजिए और शिवजी का जल से अभिषेक कीजिए। मैं कोशिश करूंगा कि टाइम स्टैम्प पे या डिस्क्रिप्शन में उसको डाल दूं, नहीं डाल पाया तो आप सर्च कर लेंगे तो आराम से मिल जाएगा। अब चलते हैं लियो यानी कि सिंह पे। 16 की सुबह से 17 की शाम तक चंद्रमा चौथे स्थान में रहेंगे वृश्चिक राशि में।
लग्न से चौथे स्थान में है, लग्न के स्वामी से पांचवें स्थान में है, दोनों ही स्थितियां काफ़ी अच्छी हैं। चंद्रमा नीच के हैं, राहु केतु एक्सिस में है, तो थोड़ी सी नेगेटिविटी है, लेकिन चंद्रमा पर योग कारक ग्रह, आपके लग्न के लिए जो योग कारक है मंगल, वो काफ़ी शुभ है आपके लिए, तो उनकी दृष्टि बन रही है, तो ये बहुत ही पॉजिटिव है। आ, मंगल आपके भाग्य के स्वामी भी हैं, यानी कि भाग्य स्थान के स्वामी हैं, तो भाग्य भी आपका पूरा साथ देगा। चंद्रमा जब भी चौथे स्थान में आते हैं, मैं बताता हूं कि कारको भावनाशाय दोष लगता है, आपकी माताजी की तबीयत थोड़ी बिगड़ सकती है। वाहन संबंधित आपको भी थोड़ा बच के रहना चाहिए क्योंकि थोड़े एक्सीडेंट के योग बन रहे हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से दसवां स्थान यानी कि कार्य स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो कार्य से संबंधित कोई बहुत पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है। सत्रह की शाम से बीस की सुबह तक चंद्रमा धनु राशि में रहेंगे, पांचवें स्थान में। चंद्रमा लग्न से पांचवें स्थान में होंगे, बहुत अच्छा है, लेकिन लग्न के स्वामी से छठे स्थान में जा रहे हैं, तो व्यर्थ की चिंताओं से बचना है, अपनी हेल्थ पे फोकस करना है। चंद्रमा पाप कर्तरी योग में होंगे, बच्चों से बहस हो सकती है आपकी, वाद विवाद से आपको उनसे बचना है। अगर कोई ऐसा काम करते हैं जिसमें स्पेकुलेशन का बहुत यूज होता है, जैसे share market, stocks, mutual fund आदि, तो इन दिनों रिस्क लेने से पूरी तरह से बचना है। बच्चों पर कुछ अतिरिक्त खर्चा हो सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से लाभ स्थान बहुत स्ट्रांग दिख रहा है, तो किसी ना किसी तरह का लाभ मिलता हुआ दिख रहा है। इच्छा पूर्ति के भी योग हैं। बीस की सुबह से हफ्ते के अंत तक चंद्रमा मकर राशि में रहेंगे आपके छठे स्थान पे। लग्न से छठे स्थान में जाना चंद्रमा का बहुत अच्छा नहीं होता। लग्न के स्वामी से सप्तम में जा रहे हैं, न्यूट्रल है। व्यर्थ की चिंताओं से बचें। आपके शत्रु जो हैं आप पे हावी होने की कोशिश करेंगे, आपको तकलीफ पहुंचाने की कोशिश करेंगे, लेकिन यह जो चंद्रमा है यह शनिदेव के साथ बैठे हैं। शनिदेव विपरीत राजयोग बना रहे हैं। यह जो विपरीत राजयोग होता है नेगेटिव सिचुएशंस के लिए बहुत अच्छा होता है। आपके दुश्मन आप पर हावी होने की कोशिश करेंगे तो उसमें सफल नहीं हो पाएंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका लाभ स्थान अत्यंत स्ट्रांग है, तो हफ्ते के अंत का आपको फायदा उठाना है, क्योंकि लाभ के बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। हफ्ते के बीच में भी बने थे, हफ्ते के अंत में भी आपका जो लाभ स्थान है बहुत स्ट्रांग दिख रहा है, तो इन दोनों टाइम्स का आपको अच्छा फायदा उठाना है। रिलेशनशिप पे चलते हैं, लव लाइफ पे। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए बहुत उत्सुक हैं तो यह हफ्ता है पहले अपने आप को और जानें, आपको रिलेशनशिप से क्या एक्सपेक्टेशंस हैं? अगर आपको पता ही नहीं है कि आप रिलेशनशिप में क्यों आना चाहते हैं, तो इस हफ्ते थोड़ा उस पर फोकस कीजिए, अपने आप से पूछिए कि क्या एक्सपेक्टेशंस हैं आपके। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, मैरिड हैं, थोड़ा दुख भरा माहौल रह सकता है। आ, किसी पर्टिकुलर रीज़न के कारण नहीं होगा, ऐसे ही आ, कोई स्ट्रॉन्ग रीज़न नहीं दिख रहा, लेकिन थोड़ा दुखी फील करेंगे, जो आपके रिलेशनशिप पे थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट डाल सकता है। ये टेम्पररी होगा, लॉन्ग टर्म नहीं चलने वाला, तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हेल्थ के हिसाब से हफ्ते की शुरुआत में चेस्ट से संबंधित रोग हो सकते हैं, हफ्ते के बीच में आंखों से संबंधित, और यदि हृदय से संबंधित ऑलरेडी रोग है तो दिक्कत हो सकती है। हफ्ते के अंत में आपको हेल्थ पर बहुत फोकस देना है। त्वचा संबंधित रोग हो सकते हैं, नसों से संबंधित रोग हो सकते हैं और पेट से संबंधित रोग भी हो सकते हैं। उपाय है, सोमवार को सूर्य देवता को जल अर्पण करें। उस जल में शुद्ध गाय का दूध उसकी कुछ बूंदें डाल दें और जल अर्पण करते हुए ओम नमः शिवाय इस मंत्र का 21 बार आपको जाप करना है। अब चलते हैं वर्गो यानी कि कन्या पे। 16 तारीख की सुबह से 17 तारीख की शाम तक चंद्रमा आपके तीसरे स्थान में रहेंगे वृश्चिक राशि में। लग्न से तीसरे स्थान में चंद्रमा का जाना ठीक होता है। लग्न के स्वामी से चौथे स्थान पे हैं, यह काफ़ी अच्छा है। आपके अपने भाई बहन से थोड़े वाद विवाद हो सकते हैं, कोशिश कीजिए उनको अवॉइड करने का, वरना चीज़ें बिगड़ सकती हैं। हफ्ते की शुरुआत में थोड़ी अपनी हॉबीज़ पर, ऐसी चीज़ों पर जो आपको खुश करती हैं, जो कि नॉर्मल रूटीन से थोड़ा बाहर होती हैं, उन पर फोकस कीजिए। बाहर से संबंधित कोई कार्य करते हैं फॉरेन से रिलेटेड तो अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। यात्रा के योग बनेंगे, लंबी यात्रा के नहीं, छोटी मोटी यात्रा के योग बन रहे हैं। कार्य से संबंधित कोई अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ मिल सकती है जो काफ़ी पॉजिटिव होगी। सर्वाष्टक के हिसाब से 10वां स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो कार्य से संबंधित कोई अच्छी न्यूज़ मिलने की बहुत संभावना है। 17 की शाम से 20 की सुबह तक चंद्रमा आपके चौथे स्थान में रहेंगे धनु राशि में। चौथे स्थान में जाना चंद्रमा का वैसे ठीक होता है, पर यहाँ पे कारको भावनाशय दोष लगता है। आपकी माता जी की तबीयत थोड़ी खराब रह सकती है। यह चंद्रमा पाप कर्तरी योग में भी है, तो थोड़ा ध्यान देने की जरूरत है। आपको भी थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा, आपको भी चोट लग सकती है, एक्सीडेंट के थोड़े से योग हैं तो सतर्क रहिए।
हफ्ते के बीच में आपको और आपकी माताजी दोनों को ही थोड़ा संभल के रहना चाहिए। सर्वाष्टक के हिसाब से कार्य स्थान बहुत स्ट्रांग है, जहां काम करते हैं वहां मान सम्मान मिल सकता है। प्रोग्रेस का टाइम है, बिजनेस के लिए भी काफ़ी अच्छा टाइम है। 20 की सुबह से हफ्ते के अंत तक चंद्रमा पांचवें स्थान में रहेंगे, मकर राशि में। लग्न से पांचवा स्थान चंद्रमा का गोचर अच्छा होता है। यहाँ पर शनि देव के साथ होंगे जो पांचवें घर के स्वामी ही हैं। स्पेकुलेशन का कोई काम करते हैं, शेयर, स्टॉक्स, म्यूचुअल फंड, तो अच्छा टाइम है। राइटिंग का काम करते हैं तो भी अच्छा टाइम है। लेकिन यह जो शनिदेव हैं ये छठे स्थान के भी स्वामी हैं और लग्न के स्वामी से भी इस वक्त छठे स्थान में होंगे, तो व्यर्थ की चिंताओं से बचना है। और शेयर मार्केट आदि का काम करते हैं तो ज़्यादा रिस्क नहीं लेने। आपके बच्चों की तबीयत थोड़ी खराब रह सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से कार्यस्थान बहुत स्ट्रांग है, तो कार्य से संबंधित अच्छे योग बन रहे हैं, उनका फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिए। रिलेशनशिप लव लाइफ के ऊपर चलते हैं। अगर नए रिलेशनशिप में आना चाहते हैं तो अपनी दिमागी बंदिशों से निकलना पड़ेगा। सबसे पहले अपने ऊपर विश्वास करना पड़ेगा, अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाना पड़ेगा, तभी नए रिलेशनशिप को स्टार्ट कर सकते हैं। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, यह हफ्ता है थोड़ा कम्युनिकेशन बढ़ाने का, क्योंकि मिसकम्युनिकेशन के कारण अपने दिमाग में ही एक इमेजिनरी सिचुएशंस बना लेंगे जो रिलेशनशिप को थोड़ा अफेक्ट कर सकती है नेगेटिवली। और हो सकता है कुछ आपने ऐसा किया हो रिलेशनशिप में जो आपको नहीं करना चाहिए एज अ पार्टनर, और आपने वह अब तक छुपा के रखा है, तो उसके कारण थोड़ी गिल्ट में आप रहेंगे, जो रिलेशनशिप पे थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट डाल डाल सकता है। हेल्थ के हिसाब से हफ्ते की शुरुआत में गले से संबंधित और चेस्ट से संबंधित, हफ्ते के बीच में जॉइंट में दर्द रह सकता है। हफ्ते के अंत में भी गले से संबंधित रोग, गर्दन के आसपास का जो एरिया है उसमें दर्द रह सकता है। उपाय है कृष्ण जी को किसी मीठी चीज़ का भोग लगाइए और अच्युतम केशवम ये जो स्तोत्र है या भजन है इसको सुनिए या इसका पाठ कीजिए। अब चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला पर। सोलह की सुबह से सत्रह की शाम तक चंद्रमा धन स्थान में रहेंगे। वृश्चिक राशि में साफ दिख रहा है धनागमन होगा। लाभ स्थान में बैठे मंगल की दृष्टि पड़ रही है। जब भी लाभ स्थान और धन स्थान का किसी भी तरह से मिलन होता है तो धन के आगमन के अच्छे योग बनते हैं। तो हफ्ते की शुरुआत में हफ्ते की शुरुआत का आपको फ़ायदा उठाना है।
कटुवाणी से, निंदा करने से, अपशब्द बोलने से पूरी तरह से बचे, वरना प्रॉब्लम हो सकती है, रिश्तों में दरार आ सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से चौथा स्थान बहुत स्ट्रांग है। कोई ऐसी न्यूज़ मिल सकती है जिससे आप बहुत खुश हो जाएंगे। घर खरीदने का, वाहन खरीदने का बहुत टाइम से ट्राई कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। सत्रह की शाम से बीस की सुबह तक चंद्रमा तीसरे स्थान में रहेंगे धनु राशि में। भाई बहन से थोड़ा विवाद रह सकता है, आपके भाई बहन की तबीयत भी थोड़ी बिगड़ सकती है। जहां काम करते हैं वहां पर आपके जो कलीग्स हैं वे थोड़ा आपको तंग करने की कोशिश कर सकते हैं, तो यह टाइम है थोड़ा साहस दिखाने का। अभी डर गए तो बाद में बहुत दिक्कत आएगी। छोटी मोटी यात्रा के योग बन रहे हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से लग्न अभी स्ट्रांग है, आ, अष्टम भी बहुत स्ट्रांग दिख रहा है, तो कोई अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ मिल सकती है जो आपको काफ़ी खुश कर देगी। बीस की सुबह से हफ्ते के अंत तक चंद्रमा मकर राशि में आपके चौथे स्थान में रहेंगे। जैसा हर बार बताता हूँ, चौथे स्थान पर चंद्रमा का कार को भावनाशाय दोष लगता है। माता जी की तबीयत थोड़ी खराब हो सकती है। वाहन थोड़ा आराम से चलाएं, ध्यान से चलाएं। अच्छी बात है कि आपके लग्न के लिए जो योग कारक ग्रह हैं यानी कि शनिदेव, <clears throat> वह यहाँ पे चंद्रमा के साथ ही बैठे रहेंगे। यह बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट है। घर से संबंधित कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। आपकी फैमिली में भी किसी को प्रॉफिट होने की संभावनाएं हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से भाग्य स्थान स्ट्रांग है, तो हफ्ते के अंत में भाग्य भी आपका साथ देता हुआ दिख रहा है। हफ्ते के अंत का आपको फायदा उठाना है। रिलेशनशिप पे चलते हैं। नए रिलेशनशिप में आना चाहते हैं तो आपके वुड बी पार्टनर जो हैं या जो होंगे उनके बारे में जानने की थोड़ी कोशिश करनी है। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, मैरिड हैं, यह हफ्ता है अपने रिलेशनशिप को लेकर थोड़ा सचेत रहने की, थोड़ा कॉन्शियस रहने की। हो सकता है आपने अपने रिलेशनशिप को फॉर ग्रांटेड ले लिया हो, आप अपने पार्टनर की फीलिंग पर ज़्यादा ध्यान ना दे पा रहे हो, तो यह हफ्ता है रिलेशनशिप को लेकर थोड़े जागरूक बनने की। हेल्थ पे चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत में आंखों से संबंधित और गले से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। हफ्ते के बीच में भी गले से संबंधित रोग रहेंगे। घुटनों में दर्द रह सकता है। हफ्ते के अंत में कुछ उल्टा सीधा खाना खाने के कारण इन्फेक्शन हो सकता है, प्रॉब्लम बढ़ सकती है। उपाय है विष्णु जी के 108 नाम को आपने सुनना है सोमवार को दो से तीन बार। यही आपके लिए इस हफ्ते का उपाय है। अब चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक पे। 16 की सुबह से 17 की शाम तक चंद्रमा आपके लग्न में ही बैठेंगे।
चंद्रमा आपके भाग्य स्थान के स्वामी हैं। लग्न में आएंगे तो भाग्य आपका साथ देगा। आपके लग्न के स्वामी की दृष्टि भी पड़ रही है जो कि कार्य स्थान में बैठे हैं, बहुत अच्छा है ये। कार्य संबंधित कुछ अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं, क्योंकि चंद्रमा नीच के हैं और राहु केतु एक्सेस में है, राहु केतु एक्सेस में, तो कोई रिस्क लेने से बचना है, कोई बड़ा डिसीजन लेने से बचना है। सर्वाष्टक के हिसाब से पराक्रम स्थान यानी कि तीसरा भाव और लाभ स्थान स्ट्रांग है, तो यह बता रहा है कि थोड़ा हिम्मत दिखाएंगे, थोड़ा साहस दिखाएंगे तो बहुत लाभ मिल सकते हैं। सत्रह की शाम से बीस की सुबह तक चंद्रमा दूसरे स्थान में रहेंगे, धनु राशि में। दूसरा भाव धन भाव होता है। चंद्रमा आपके भाग्य स्थान के स्वामी हैं, भाग्य स्थान के स्वामी धन भाव में आ रहे हैं। एक लक्ष्मी स्थान है, एक धन भाव है, भाग्य स्थान है नवा भाव। तो भाग्य आपका धन आगमन के लिए साथ देने वाला है, आपको इसका फायदा उठाना है। चंद्रमा यहाँ पर पाप कर्तरी योग में भी होंगे, तो जितना आपको धन मिल सकता है उससे थोड़ा कम मिलेगा, जितनी आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं उससे थोड़ा कम मिलेगा। निंदा करने से, अपशब्द बोलने से, कटुवाणी बोलने से पूरी तरह से बचें, वरना आप पर थोड़ा भारी पड़ सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से अष्टम स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो कोई अनएक्सपेक्टेड अच्छी न्यूज़ मिल सकती है, स्पेशली अगर आप बिजनेस करते हैं। बीस की सुबह से हफ्ते के अंत तक चंद्रमा मकर राशि में रहेंगे, आपका तीसरा स्थान है। छोटी मोटी यात्राओं के योग बन रहे हैं। भाई बहन से वाद विवाद रह सकता है। भाग्य आपका उतना साथ नहीं देगा जितना आप सोचेंगे या एक्सपेक्ट करेंगे, फिर भी क्योंकि पराक्रम स्थान है तो हफ्ते के अंत में भाग्य से ज़्यादा अपने साहस पर भरोसा कीजिए। सर्वाष्टक के हिसाब से अष्टम स्थान बहुत स्ट्रांग है और लग्न भी काफ़ी स्ट्रांग है। साफ बता रहा है अनिश्चितता का माहौल बनता है, कोई नेगेटिव सिचुएशन अगर बनती है तो भाग्य से ज़्यादा आपको अपने आप पर, अपने साहस पर, अपने पराक्रम पर विश्वास करना है। लव लाइफ रिलेशनशिप पे चलते हैं। पहले तो जो लोग बहुत डेस्परेट हैं रिलेशनशिप में आने के लिए, एक बार अपने अंदर झांकिए और सोचिए कि आपको इतनी क्या जल्दी है इस समय रिलेशनशिप में आने की, क्या वही इकलौती प्रायोरिटी है आपकी लाइफ में? थोड़ा इस बार पे सोचिए। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, मैरिड हैं, उनके लिए यह सलाह दूंगा, अगर थोड़ी प्रॉब्लम आती है इस हफ्ते तो सबसे बड़ा उपाय है साइलेंस, यानी कि चुप रहना। अगर आपको लगता है कि ऐसी कुछ प्रॉब्लम आ रही है रिलेशनशिप में जहां आपके चुप रहने से चीज़ें बिगड़ने से बच सकती हैं, तो अपने साइलेंस का पूरा इस्तेमाल कीजिए। हेल्थ पे चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत में सर से संबंधित, आंखों से संबंधित रोग हो सकते हैं। हफ्ते के बीच में कोई इन्फेक्शन आपको तंग कर सकता है, हार्मोनल प्रॉब्लम रह सकते हैं। हफ्ते के अंत में गले से संबंधित रोग और उल्टा सीधा खाना खाने के कारण तबीयत बिगड़ सकती है। आपके लिए उपाय है शिव मंदिर में जाकर कार्तिक जी को पंचामृत से स्नान कराकर आना है। अब चलते हैं सेजिटेरियस यानी कि धनु की तरफ। 16 की सुबह से 17 की शाम तक चंद्रमा आपके 12वें स्थान में रहेंगे वृश्चिक राशि में। चंद्रमा का 12वें स्थान में होना बहुत अच्छा नहीं माना जाता। साथ ही में चंद्रमा नीच के भी हैं, राहु केतु एक्सिस में है और आपके जो आपका लग्न है वह भी इस समय पाप कर्तरी योग में है। तो हफ्ते की शुरुआत थोड़ी तकलीफदायक हो सकती है, कुछ नेगेटिव न्यूज़ भी मिल सकती है। आपको अपनी तबीयत पे सबसे ज़्यादा फोकस करना है, बाकी चीज़ों को छोड़ के। अगर हेल्थ थोड़ी नीचे जाती हुई दिख रही है तो बाकी चीज़ें साइड में रखिए, हेल्थ पे पहले फोकस करें। आ, लेकिन एक चीज़ अच्छी हो रही है कि यह जो चंद्रमा है 12वें स्थान में बैठकर विपरीत राजयोग बना रहे हैं, तो शुरुआत भले ही नेगेटिव चीज़ों के साथ हो, जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ेगा चीज़ें ठीक होती जाएंगी। सर्वाष्टक के हिसाब से छठा स्थान और कार्य स्थान स्ट्रांग है, तो यह बताता है कि आपको अपने कार्य क्षेत्र में कॉम्पिटिटिव रहने की ज़रूरत है। कोई भी अपॉर्चुनिटी मिलती है उसका फ़ायदा उठाइए। 17 की शाम से 20 की सुबह तक चंद्रमा आपके लग्न में आ जाएंगे, धनु राशि में। लग्न में आना चंद्रमा का अच्छा होता है। थोड़ा अनिश्चितता का माहौल रह सकता है क्योंकि यह चंद्रमा अष्टम स्थान के भी स्वामी है, लेकिन कोई अनएक्सपेक्टेड अच्छी न्यूज़ भी मिल सकती है। चंद्रमा जब लग्न में आएंगे तो लग्न और चंद्रमा दोनों ही पाप कर्तरी योग में हो जाएंगे, तो हफ्ते के बीच में भी आपको अपनी हेल्थ पे ज़्यादा फोकस देना है। कुछ नुकसान पहुंच सकता है आपकी हेल्थ को, आपकी माता जी की भी हेल्थ बिगड़ सकती है। तो शुरुआत में भी ऐसे योग थे, बीच में भी ऐसे योग बन रहे हैं, तो ध्यान दीजिएगा। सर्वाष्टक के हिसाब से छठा स्थान लाभ स्थान स्ट्रांग है, तो करियर से रिलेटेड कुछ धन लाभ हो सकता है, लेकिन एफर्ट्स आपको काफ़ी ज़्यादा डालने पड़ेंगे। 20 की सुबह से हफ्ते के अंत तक चंद्रमा मकर में रहेंगे, आपका दूसरा स्थान है। भाव, ये जो दूसरा भाव है ये धन भाव होता है।
चंद्रमा का धन भाव में आना अच्छा होता है, धन आगमन के पूरे योग हैं। क्योंकि यह चंद्रमा अष्टम स्थान के भी स्वामी है तो उन जगहों से पैसा आ सकता है जहां से आपने सोचा नहीं होगा। माता पिता से या घर के बड़ों से भी कुछ धन का लाभ हो सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से सातवां स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो बिजनेस के लिए हफ्ते का अंत अच्छा रह सकता है। रिलेशनशिप पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में आना चाहते हैं उनको एक नया नजरिया, एक नई सोच के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा, तभी नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनके लिए हफ्ता है कि लाइफ की छोटी चीज़ों को एंजॉय करें। ज़रूरी नहीं कि हर बार कोई बड़ी सी पार्टी हो, कोई बड़ा सा गिफ्ट हो, किसी बहुत फेमस जगह पे जाएं तो इन्हीं चीज़ों से खुशियाँ मिलती हैं। नहीं, यह हफ्ता है लाइफ की छोटी छोटी खुशियों को एंजॉय करने का, उसको अपने पार्टनर के साथ बांटने का। हेल्थ के हिसाब से हफ्ते की शुरुआत में राइट आई में यानी कि दाहिनी आंख में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, स्लीप डिसऑर्डर्स रहेंगे। हफ्ते के बीच में सर से संबंधित और नसों से संबंधित रोग रह सकते हैं। हफ्ते के अंत में भी सर से संबंधित रोग तंग करेंगे। अपनी जीभ की लालुपता पर थोड़ा कंट्रोल करें, यानी कि उल्टा सीधा खाना खाने से थोड़ा बचें। उपाय है किसी भी मंदिर में जाकर कोई पीली मिठाई अर्पण करके आइए और कुछ दक्षिणा भी आपको दे के आनी है सोमवार को। अब चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर की तरफ। 16 की सुबह से 17 की शाम तक चंद्रमा 11वें स्थान में रहेंगे वृश्चिक राशि में। लग्न से 11वें स्थान में है, लग्न के स्वामी से भी 11वें स्थान में है, दोनों ही बहुत पॉजिटिव है। साफ दिखा रहा है धन का आगमन होगा, लाभ के योग बनेंगे, इच्छा पूर्ति के योग बनेंगे। करियर के हिसाब से भी अच्छा टाइम है और बिजनेस करते हैं तो उसके हिसाब से भी बहुत उत्तम समय है। 11वें स्थान में जब चंद्रमा जब नीच के होते हैं तो अच्छा होता है, वैसे बहुत अच्छे नहीं माने जाते, लेकिन कुछ जगहों पर चंद्रमा जब नीच के होते हैं तो अच्छे रिजल्ट देते हैं। उनमें से एक जगह है 11वां स्थान। एक चीज़ बता सकता हूं, अगर लाभ चाहिए तो कुछ हटकर करना पड़ेगा इस हफ्ते की शुरुआत में, कुछ अनऑर्थोडॉक्स तरीका अपनाना पड़ेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से छठा स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो अपने शत्रुओं से थोड़ा संभल के रहें, किसी भी दुश्मन को छोटा समझने की भूल मत कीजिएगा। 17 की शाम से 20 की सुबह तक चंद्रमा 12वें स्थान में रहेंगे धनु राशि में। 12वें स्थान में चंद्रमा का होना बहुत अच्छा नहीं माना जाता। सबसे पहले तो आपको अपनी हेल्थ पर फोकस करना होगा, दवाइयों पर खर्चा बढ़ सकता है, वैसे भी खर्चों में थोड़ी बढ़ोतरी होगी। यहाँ पर चंद्रमा पाप कर्तरी योग में होंगे, आपकी माता जी की तबीयत बिगड़ सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से पांचवा स्थान और कार्य स्थान बहुत स्ट्रांग दिख रहा है, तो दिमाग का यूज़ करके कार्य क्षेत्र में लाभ कमा सकते हैं। बीस की सुबह तक, बीस की सुबह से हफ्ते के अंत तक चंद्रमा आपके लग्न में ही रहेंगे, मकर राशि में। लग्न में आना चंद्रमा का अच्छा माना जाता है। नई पार्टनरशिप स्टार्ट करना चाहते हैं तो अच्छा टाइम है, नया बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो भी अच्छा टाइम है। बाहर से रिलेटेड, फॉरेन से रिलेटेड काम करते हैं, बिजनेस करते हैं, कोई ट्रेड का काम करते हैं तो बहुत अच्छा टाइम है। बाहर जाने के बारे में भी आप सोच सकते हैं, प्लानिंग बना सकते हैं। चंद्रमा यहाँ पर लग्न के स्वामी के साथ ही बैठेंगे। चंद्रमा एक लग्न के, चंद्रमा भी एक केंद्र के स्वामी हैं और वह लग्न के स्वामी के साथ बैठे होंगे, तो यह बहुत अच्छा एक राजयोग बन रहा है। शनिदेव धन भाव के स्वामी भी हैं, आपके लग्न के स्वामी भी हैं, धन भाव के स्वामी भी हैं और वह लग्न में बैठे हैं, तो ये बहुत अच्छा धन योग भी बन रहा है। धन आगमन के बहुत सुंदर योग हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से छठा स्थान और लाभ स्थान स्ट्रांग है। लाभ की तो संभावनाएं हैं, लेकिन शत्रुओं से थोड़ा बच के रहें। लव लाइफ पे, रिलेशनशिप पे चलते हैं। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए अच्छा हफ्ता है, लेकिन आपको पूरी क्लैरिटी रखनी पड़ेगी कि क्या आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं, क्या आप उन एक्सपेक्टेशंस को अपने पार्टनर से कन्वे कर पाएंगे जो आपके पार्टनर होने वाले हैं, तभी रिलेशनशिप अच्छा या स्टार्ट हो पाएगा। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनको कहूँगा कि यह हफ्ता है कि अपनी भावनाओं को व्यक्त करना है। अपनी भावनाओं को कुछ समय से व्यक्त नहीं कर पा रहे तो भावनाएं व्यक्त करने में कंजूसी नहीं करनी। आप अपनी भावनाओं को अपने पार्टनर के साथ खुलकर साझा करें, यकीन मानिए उससे रिलेशनशिप अच्छा जाएगा। हेल्थ पे चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत में रक्त संबंधित प्रॉब्लम रह सकती है, बीपी की प्रॉब्लम तंग कर सकती है और पीठ यानी कि बैक से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम रह सकती है। हफ्ते के बीच में पैरों में चोट लग सकती है, पैरों में फंगल इन्फेक्शन भी हो सकता है। स्लीप डिसऑर्डर तंग कर सकते हैं। पुरुषों में प्रोस्टेट की प्रॉब्लम, महिलाओं में यूट्रस संबंधित ऑलरेडी प्रॉब्लम अगर है तो दिक्कत देगी। हफ्ते के अंत में नसों से संबंधित प्रॉब्लम और नींद से संबंधित कोई प्रॉब्लम आपको तंग कर सकती है। उपाय है सोमवार को शिवजी के सामने सरसों के तेल के दो दिए जलाएं। और मेरे चैनल पे एक भैरव स्तोत्र है, आ, कोशिश करूंगा उसको डिस्क्रिप्शन में डाल दूं, वरना आप सर्च कर लेना। उसको तीन बार आपने सुनना है। अब चलते हैं एक्वेरियस यानी कि कुंभ पे। सोलह की सुबह से सत्रह की शाम तक चंद्रमा आपके दसवें स्थान में रहेंगे।
वृश्चिक राशि में लग्न से दसवें स्थान में जाना अच्छा होता है और लग्न के स्वामी से ग्यारहवें स्थान में जा रहे हैं। दोनों ही स्थितियां काफ़ी अच्छी हैं। साफ बता रहा है कार्य क्षेत्र में लाभ हो सकता है। जहां काम करते हैं वहां ज़्यादा गुस्सा करने से, वाद विवाद करने से, एग्रेशन से बचें, वरना कुछ दिक्कत हो सकती है। अपने जूनियर्स से या जो आपके नीचे काम करते हैं उनसे भी वाद विवाद से पूरी तरह से बचना है, वरना वो आपको लॉन्ग रन में प्रॉब्लम देंगे। बिजनेस में कोई लीगल प्रॉब्लम बहुत टाइम से आ रही है तो वो सॉल्व होती हुई दिख रही है। सर्वाष्टक के हिसाब से चौथा स्थान, पांचवा स्थान स्ट्रांग है। घर में खुशियां आएंगी, बच्चों से रिलेटेड भी कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। सत्रह की शाम से बीस की सुबह तक चंद्रमा धनु राशि में रहेंगे, ग्यारहवें स्थान में। चंद्रमा का ग्यारहवें स्थान में गोचर अच्छा माना जाता है, लेकिन थोड़ा संभल के रहना पड़ेगा क्योंकि यह चंद्रमा पाप कर्तरी योग में है। क्योंकि आपकी माता के स्थान से अष्टम स्थान में है तो आपकी माता की तबीयत भी थोड़ी बिगड़ सकती है। लाभ के योग तो बन रहे हैं, लेकिन लालच से बचें। कोई बहुत ही ज़्यादा लुभावना ऑफर दिख रहा है तो काफ़ी हाई चांसेस है कि वो फेक होगा। सर्वाष्टक के हिसाब से चौथा स्थान बहुत स्ट्रांग है। घर में खुशियां आएंगी, गाड़ी और प्रॉपर्टी से संबंधित भी कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। बीस की सुबह से हफ्ते के अंत तक चंद्रमा बारहवें स्थान में रहेंगे मकर राशि में। चंद्रमा का बारहवें स्थान में होना बहुत अच्छा नहीं माना जाता। यहाँ पर वह लग्न के स्वामी के साथ भी होंगे। सबसे पहले तो कहूँगा बाकी चीज़ों को छोड़कर अपनी हेल्थ पर फोकस कीजिएगा। आपके खर्चे बढ़ सकते हैं, कोई लीगल केस चल रहा है, किसी से ऋण लिया हुआ है, पैसा उधार लिया हुआ है, उसके कारण परेशान रह सकते हैं। लेकिन यह जो शनिदेव हैं यह विपरीत राजयोग बना रहे हैं, तो भले ही हफ्ते के अंत की जो शुरुआत है वो थोड़ी नेगेटिव हो, लेकिन जैसे जैसे टाइम आगे जाएगा चीज़ें ठीक हो जाएंगी। रिलेशनशिप के हिसाब से इस हफ्ते आप थोड़े हठी, थोड़े रिबेलियस हो सकते हैं, ज़िद्दी हो सकते हैं, जिसके कारण रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ सकती है। छोटी छोटी बातों पर विद्रोह करेंगे अपने पार्टनर के साथ, जिसके कारण रिलेशनशिप में स्टेबिलिटी की कमी रहेगी। अगर हफ्ते में कुछ ऐसा टाइम आता है जब आपका दिल करता है कि आपको अकेले टाइम स्पेंड करना है, तो उसमें कुछ गलत नहीं है। सबको कुछ अकेला टाइम स्पेंड करना चाहिए, या कभी-कभी ऐसा लगता है कि आपको एक मी टाइम की ज़रूरत है, तो अपने पार्टनर से कन्वे कीजिए कि आपको अकेले टाइम स्पेंड करना है, उसमें कुछ बुरा नहीं है, रिलेशनशिप के लिए अच्छा ही रहेगा।
हेल्थ के हिसाब से हफ्ते की शुरुआत में चेस्ट से संबंधित और नींद से संबंधित प्रॉब्लम रहेगी। हफ्ते के बीच में ज्वाइंट पेन, पेट से संबंधित प्रॉब्लम, डाइजेस्टिव इश्यूज रह सकते हैं। हफ्ते के अंत में पैरों से संबंधित रोग रहेंगे, वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम रहेगी और पूरी बॉडी में दर्द रह सकता है। उपाय है कृष्ण जी को सफ़ेद मक्खन और मिश्री का भोग लगाइए और विष्णु जी का जो ये मंत्र है शांताकारम भुजंगशयनम, इसका 21 बार जाप कीजिए। अब चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन की तरफ। 16 की सुबह से 17 की शाम तक चंद्रमा नवे स्थान में रहेंगे। चंद्रमा का भाग्य स्थान में आना अच्छा होता है। लग्न से नवे स्थान पर हैं और लग्न के स्वामी से 10वें स्थान पर हैं, तो कार्य क्षेत्र में भाग्य आपका साथ देता हुआ दिख रहा है। आपको हफ्ते की शुरुआत का फायदा उठाना है। किसी भी धर्म गुरु, धार्मिक पुस्तक, धार्मिक पुस्तक या धर्म से रिलेटेड किसी भी चीज़ की निंदा करने से बचे, वरना बहुत नेगेटिव रिजल्ट मिलेंगे। घर में कोई धार्मिक कार्य भी हो सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से चौथा स्थान और लाभ स्थान बहुत स्ट्रांग है। बता रहा है कि इच्छा पूर्ति के योग हैं। साथ ही में कोई ऐसी चीज़, ऐसी घटना होगी जो आपको दिल से बहुत खुश कर देगी। कोई ऐसी न्यूज़ मिल सकती है जिसका आप आप और आपकी फैमिली बहुत टाइम से वेट कर रही थी। 17 की शाम से 20 की सुबह तक चंद्रमा आपके 10वें स्थान में रहेंगे, धनु राशि में। 10वें स्थान में आना चंद्रमा का अच्छा है। लग्न से 10वें स्थान में है और लग्न के स्वामी से 11वें स्थान में, दोनों ही बहुत अच्छी स्थिति है। तो कार्य क्षेत्र में लाभ के बहुत अच्छे चांसेस बन रहे हैं। आपको इस टाइम का फायदा उठाना है। थोड़े से एफर्ट्स भी आ, बहुत अच्छा आपको रिजल्ट देंगे। मतलब कि अगर 20% एफर्ट्स करते हैं तो उसका रिजल्ट कई गुना आपको अच्छा मिल सकता है। लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि चंद्रमा इस समय पाप कर्तरी योग में होंगे, तो ऑफिस पॉलिटिक्स का शिकार बन सकते हैं। ऑफिस में कुछ वाद विवाद भी हो सकता है। अगर बिजनेस करते हैं तो उसमें भी वाद विवाद हो सकता है। अपने पार्टनर के साथ या अपने क्लाइंट के साथ आ, कुछ वाद विवाद वाली स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं, तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान दीजिए, वरना गुडविल खराब हो सकती है। 20 की सुबह से हफ्ते के अंत तक चंद्रमा मकर राशि में रहेंगे, आपके 11वें स्थान में। लग्न से 11वें स्थान में आना चंद्रमा का अच्छा है। लाभ स्थान है तो लाभ की पूरी संभावनाएं हैं। चंद्रमा आपके पांचवें स्थान के स्वामी हैं, यह भी अच्छा है। जब वह लाभ स्थान में जा रहे हैं तो एक तरह का राजयोग बन रहा है, क्योंकि एक लक्ष्मी स्थान है, एक लाभ स्थान, तो एक तरह का ये राजयोग है। भाग्य आपका साथ देगा लाभ कमाने के लिए।
यहाँ पर आपके लाभ स्थान के स्वामी यानी कि शनिदेव वह खुद बैठे हुए हैं, तो यह भी बहुत अच्छा है, एक तरह से सोने पे सुहागा वाला काम करेगा। आपको हफ्ते के अंत के समय का भरपूर फायदा उठाना है, क्योंकि लाभ के बहुत अच्छे योग हैं, राजयोग बन रहा है, इच्छा पूर्ति के योग बन रहे हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से चौथा स्थान बहुत स्ट्रांग है। कोई ऐसी न्यूज़ जिसकी आप बहुत टाइम से वेट कर रहे थे वह आपको मिलेगी, जो आपको बहुत खुश कर देगी। गाड़ी खरीदने के लिए, नई प्रॉपर्टी खरीदने के लिए अति उत्तम समय है। रिलेशनशिप के हिसाब से, लव लाइफ के हिसाब से बात करते हैं। जो लोग नए रिलेशनशिप में आना चाहते हैं उनके लिए बताऊंगा कि यह हफ्ता है कि आपको अपने फ्यूचर पार्टनर को या जो आप जिनके साथ आप रिलेशनशिप में आना चाहते हैं थोड़ा और समझने की कोशिश कीजिए, जानने की कोशिश कीजिए, जल्दबाजी में नहीं आना। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, मैरिड हैं, आपके लिए यह कहूँगा कि बहुत सीरियस हो गए हैं शायद कुछ दिनों से पिछले। एक फन फैक्टर जो होता है रिलेशनशिप में, एक जो मजाकिया अंदाज होता है, एक हास्य रस होता है नवरसों में से, उसकी थोड़ी कमी हो गई है रिलेशनशिप में। तो यह हफ्ता है आपके एंड से, आपकी तरफ से उस सीरियसनेस को थोड़ा कम कीजिए, हास्य रस को अपने रिलेशनशिप में लाइए, उससे आपका रिलेशनशिप काफ़ी अच्छा रहेगा, आपके रिलेशनशिप को हेल्प मिलेगी। हेल्थ के हिसाब से हफ्ते की शुरुआत में इन्फेक्शन तंग कर सकता है, घुटनों में भी दर्द रह सकता है हफ्ते के बीच में, चेस्ट से संबंधित कोई प्रॉब्लम रह सकती है, त्वचा से संबंधित रोग भी रह सकते हैं और ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। हफ्ते के अंत में डाइजेस्टिव प्रॉब्लम, पेट से संबंधित कोई सीरियस इशू हो सकता है। उपाय है केले के पेड़ में, केले के पेड़ की जड़ में थोड़ा जल जिसमें गाय के दूध को आपने मिश्रित किया है, यानी कि जल में थोड़ा गाय का दूध मिश्रित कीजिए और केले के पेड़ की जड़ में अर्पण कीजिए और महामृत्युंजय का आपको 21 बार जाप करना है। तो यह था इस हफ्ते का saptahik rashifal, यानी कि 16 अगस्त से 22 अगस्त का saptahik rashifal. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता हूं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।